नमस्कार जी, मैं हूं धर्म सोनीपत। जो पिछली वीडियो आप लोगों ने देखी, सात बच्चों की मां छोड़ के भागी हुई रेखा, निडाना गांव, डिस्ट्रिक्ट जींद से, ये वीडियो काफ़ी दिन से वायरल हो रही है और लोगों को देखने में अच्छा भी लग रहा है और अफसोस भी हो रहा है। और काफ़ी लोगों के, हमारी माताओं बहनों के भी, यार दोस्तों के भी, जितने भी जो है व्यूअर्स हैं, उनके कॉल भी आ रहे हैं, कमेंट आ रहे हैं कि जी आगे का क्या रहा, ये रेखा इन बच्चों की माँ कहाँ रह रही है, कहाँ नहीं। क्योंकि लास्ट वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा, हाजमपुर गांव के अंदर पंचायत हो रही थी, वहाँ एक सरपंच है अनिल बिश्नोई जी, उसके घर पे, और वहाँ काफ़ी विवाद भी हुआ था, वीडियो देखी आपने। और वहाँ हाजमपुर गांव ने एकदम सख्ती के साथ इनका सहयोग करा है, बाप बेटियों का, कि जी विजय को हम कंट्रोल करेंगे, हम रोकेंगे और आप अपने बच्चों की माँ को ले जा सकते हो। इस काम में हमारे गांव के अंदर कोई बात आएगी तो हम जिम्मेदार हैं। पूर्ण रूप से उन्होंने साथ दिया है और हमारे आँखों के आगे सामने ही जो है ये सब देखा, थोड़ा बहुत विवाद भी हुआ है, आप लोगों ने देखा होगा। तो वहाँ बाप बेटी मिलके गाड़ी में बिठा के और रेखा को अपने साथ घर के लिए रवाना हो गए। और जब कई दिन बीत गए, मैं कुदरती वैसे ही फ़ोन कर लिया मुकेश के पास में, इन बच्चों के पास, कि जी ठीक ठाक रह रहे होंगे। हमारे लिए तो दरअसल ये देखा ना कि अभी बच्चों के पास माँ आ गई, हंसी खुशी रह रहे होंगे, ये जानने के लिए। तो उन बच्चों के पिताजी ने, मुकेश ने बताया है कि जी वो तो उसी दिन ही उस गांव से निकलते ही 10-15 किलोमीटर आगे आए तो विजय के साथी कह लें, उनको कोई भी कह ले, या गुंडे कह लें, या उनके मामा बुआ के लड़के हैं, क्योंकि मुकेश के पास में पहले भी धमकी आई हैं, उन्हें वीडियो में बताया भी है कि जी उनके मामा के लड़के ने मेरे को धमकी दी है और मैं तो आपकी बेटियों को उठवा दूंगा। ये पिक्चर उन्होंने साफ साफ बताई भी है। लेकिन हमें ये पता नहीं वो थे कौन कौन, तीन चार बंदे आए हैं और जो विजय के रिलेटिव हैं उसी के गांव के ही रिश्तेदार जो है, और वो इनकी गाड़ी ज़बरदस्ती रुकवा के 15-20 किलोमीटर जब हाजमपुर से निकल लिए वहाँ से, तब इनकी गाड़ी रुकवा के और उस रेखा को बेटियों के पास से, मुकेश के पास से जबरन उठा के ले गए अपने साथ। और उसी दिन से ही वो जो है विजय के साथ, यानी कि अपने आशिक के साथ रह रही है। और आज तक की अपडेट इस जो है एपिसोड के अंदर, इस थीम के अंदर यही रही है कि जो है रेखा अपने आशिक के साथ रह रही है और बताया जाता है सूत्रों के द्वारा पड़ताल की है कि वो आजकल हिसार में रह रहे हैं। आगे की कोई जानकारी मिलेगी तो आप तक साझा ज़रूर करेंगे, शेयर ज़रूर करेंगे, आप तक पहुंचा दिया जाएगा। फ़िलहाल हमारे पास में रेखा, मुकेश और विजय के बारे में इतनी जानकारी है। आगे कोई भी सामने पिक्चर आएगी तो आप तक ज़रूर शेयर करेंगे। बने रहिए Lok Shakti Media से। धन्यवाद।